हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ प्रीति जैन और आज मैं आपके साथ ब्लाउज़ के कुछ लेटेस्ट डिज़ाइन शेयर कर रही हूँ। देखिए, साड़ी पहनना तो हर इंडियन लेडी को पसंद होता है। किसी भी शादी या फंक्शन में हम हमेशा साड़ी या लहंगा पहनना ही पसंद करते हैं, लेकिन हर बार एक ही तरह का सिंपल स्टाइल ब्लाउज लेने पर साड़ी भी बोरिंग लगने लगती है। इसीलिए गर्ल्स हमेशा साड़ी या लहंगा भले ही वो प्लेन ले लें, लेकिन ब्लाउज के डिज़ाइंस पर वो बहुत ध्यान देती हैं और इसके लिए वो बॉलीवुड दिवाज को फॉलो करती हैं। वहीं आप और हम भी अलग अलग पैटर्न के ब्लाउज डिज़ाइन पसंद करते हैं। तो आज मैं आपको कुछ लेटेस्ट डिज़ाइनर ब्लाउज दिखा रही हूँ, जिससे आप अपनी साड़ी को एक ट्रेंडी लुक देने के साथ साथ ग्लैमरस लुक भी दे सकते हैं। तो इसके लिए आप इस वीडियो को पूरा देखिए।
और देखिए यहाँ पर ये स्लीव्स आजकल बहुत चल रही है। ये जो कफ वाली स्लीव्स है ना, मैंने भी इसी तरह का ब्लाउज़ पहना हुआ है, लेकिन मेरा कपड़ा प्योर का है, सॉफ्ट है, तो उसमें इतना बाउंस नहीं है। लेकिन जो ऑर्गेन्जा फैब्रिक होता है ना, इसमें अच्छा सा बाउंस आ जाता है। और ये स्लीव्स के ब्लाउज़ आजकल बहुत ज़्यादा सेलिब्रिटीज़ को मैंने पहने हुए भी देखा है, तो ये ट्रेंड में है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आप अभी कोई ब्लाउज़ बनवा रहे हैं ना इस फैब्रिक का, तो आप इस स्लीव्स को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसके बाद ये जो ब्लाउज़ है ना, ये थोड़ा सा ग्लैमरस लुक है। अगर आप इस तरह का ब्लाउज़ पहन सकते हो, ऑफ शोल्डर अगर आप पहन सकते हो, तो साड़ी का लुक एकदम चेंज हो जाएगा। आप इस तरह का ब्लाउज़ बनवा सकते हैं। और इसी तरह के कॉलर का एक ब्लाउज़ मैंने बनाया था, डबल कॉलर का, वो भी आप लोगों ने बहुत पसंद किया था। तो इसी के साथ आप उस टाइप का ब्लाउज़ भी ले सकते हैं। वहाँ मैंने ऑफ शोल्डर नहीं लिया था, लेकिन उसका लुक इसी तरह का था। अब देखिए यहाँ पर ये जो ब्लाउज़ है ना, फ्रंट में से तो कॉलर लुक है, इसमें नीचे बेल्ट भी दिया गया है, इसमें बैक में जिप लगी हुई है। और अगर आपका दो कलर का पीस है या आपका पीस छोटा है ना, तो आप उसमें एक दूसरा प्लेन फैब्रिक लेकर इस तरह का डिज़ाइन करवा सकते हैं, क्योंकि साड़ी के साथ जो पीस आता है ना, वो पूरा वो 80 सेंटीमीटर होता है, तो अगर एल्बो स्लीव्स वगैरह लेनी होती है तो थोड़ा कम पड़ जाता है। तो जो इस तरह के डिज़ाइन होते हैं ना, इसमें हम थोड़ा सा प्लेन फैब्रिक मैच कर लें तो बहुत अच्छा डिज़ाइनर ब्लाउज़ बन जाता है। अब देखिए ये जो ब्लाउज़ है ना, ये पर्सनली मुझे भी इसका डिज़ाइन बहुत पसंद आया, क्योंकि इसमें ऑफ शोल्डर नहीं है लेकिन ब्रॉड नेक है। और देखिए नेक की जो गहराई है वो कम है, तो इसमें शोल्डर डाउन भी नहीं होंगे और देखने में ये बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। आप इसके कॉलर पर कोई लेस या डिज़ाइन बना सकते हैं, जिससे कि इसका एम्ब्रॉयडरी वाला लुक भी कंप्लीट हो जाएगा। और बैक में से आप इसे डीप नेक भी ले सकते हैं। इस पूरे कॉलर को ऐसा कैसा आप पीछे की साइड तक ले जाइए। अगर होगा तो मैं इसका वीडियो जल्द ही अपलोड करूंगी। तो मुझे ये पर्सनली बहुत पसंद है और आपको भी पसंद हो तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अब देखिए नेक्स्ट जो ये ब्लाउज है ना, इसे हम सेमी ट्रांसपेरेंट ब्लाउज भी बोलते हैं। अगर आपके पास कोई भी पीस है 80 सेंटीमीटर का, तो आप उसके साथ प्लेन नेट ले लें और उसमें गोल्डन या सिल्वर कोई भी आप गोटा लगा सकते हैं। इस तरह जो इसमें लाइनिंग दी गई है ना, तो आपके ब्लाउज के लिए आपको एक्स्ट्रा फैब्रिक भी मिल जाएगा और इस तरह से आप डिज़ाइनर ब्लाउज भी बना सकती हैं। आप चाहें तो इसे बोट नेक में बनाएं या कॉलर में, जैसा भी आपको पसंद हो।
आप इस तरह का ब्लाउज़ डिज़ाइन लेंगी तो ब्लाउज़ बहुत ही अच्छा लगेगा। अब देखिए ये एक लॉन्ग पैटर्न का ब्लाउज है और इसमें आपको एक सिंपल ब्लाउज़ बनाना है और देखिए नीचे से आप इसमें अलग से इस पट्टे को लगाएंगे ना तो ये एक लॉन्ग ब्लाउज़ जैसा भी हो जाएगा। अगर आपके पास प्लेन फैब्रिक हो ना तो भी आप इस ब्लाउज़ को बना सकती हैं। कोई भी आप इस तरह की बड़ी चौड़ी वाली लेस लें और अपने प्लेन फैब्रिक पर लगाकर नीचे से अलग से इसे अटैच कर लें। साइड से ये ओपन कुर्ती टाइप का डिज़ाइन आ जाएगा और लॉन्ग ब्लाउज़ भी हो जाएगा। अब देखिए ये जो ब्लाउज़ है ना सिंपल ब्लाउज है, लेकिन यहाँ आगे से आप देख सकते हो बेल्ट का लुक चेंज किया गया है। और इसके साथ ही जो पफ स्लीव्स हम बनाते हैं या आप कह सकते हैं हम जो विशप स्लीव बनाते हैं ना, उसमें हम नीचे इलास्टिक लगाते हैं, लेकिन इसमें यूनिक क्या है, जो स्लीव्स का बॉटम है वहाँ आपको बनाना है नेफा और नेफे में डोरी डाल के आपको इस तरह से लटकन बनानी है। तो देखिए थोड़ा सा चेंज किया गया है, लेकिन ब्लाउज़ अलग से बिल्कुल यूनिक हो गया है और इस तरह का डिज़ाइन आपने अभी बहुत कम देखे होंगे। तो देखने में यूनिक है, सेम डोरी वाला पैटर्न आपको बैक में लेना है और टसल्स आप अपने हिसाब से जैसे भी बनाना चाहें या रेडीमेड लगाना चाहें वैसे लगाएंगी तो ब्लाउज़ ऐसा बनेगा ना कि आपके ऊपर से नज़रें नहीं हटेंगी। अब देखिए यहाँ पर इस ब्लाउज का वीडियो मैं अपलोड कर चुकी हूँ। यहाँ सिर्फ स्लीव्स में डिज़ाइन है, काउल डिज़ाइन है। तो आप यहाँ पर अपने पीस में अगर कपड़ा नहीं होना तो प्लेन आप सिफॉन या जॉर्जेट का फैब्रिक लेकर इस तरह की काउल स्लीव्स बना सकती हैं। अब देखिए ये है अंगरखा टाइप का ब्लाउज और ये आजकल जो फ्रंट से हम नॉट करते हैं ना, इस टाइप के ब्लाउज़ बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है। मैं भी इस तरह के दो तीन ब्लाउज के वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ। यहाँ पर ये सॉफ्ट मटेरियल है ना, तो देखिए साइड में बिल्कुल टाइट फिटिंग से आप इसे नॉट कर सकते हैं। आपको एक सिंपल ब्लाउज़ बनाना है और ये एक्स्ट्रा पीस जो है ना अंगरखा स्टाइल का, ये ऊपर से लगाना है, मतलब ब्लाउज़ में ही अटैच करना है, लेकिन फैब्रिक थोड़ा सा आपको इसमें ज़्यादा चाहिए रहेगा। और बस साइड में बेल्ट बना लें तो देखिए कितना अच्छा इसका लुक आ रहा है। अब देखिए ये जो ब्लैक ब्लाउज है इसमें भी हमने नेट का यूज़ किया है और आप एक नेट ले लें प्लेन और लेस ले लें गोल्डन कोई सी भी, और बोट नेक का ये डिज़ाइन है और पहनने के बाद बहुत ही खूबसूरत लगता है। शोल्डर डाउन के इस ब्लाउज़ में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है क्योंकि आगे और पीछे दोनों साइड से बोट नेक है, तो बहुत ही अच्छा इसका लुक आता है और पहनने में बहुत कंफर्टेबल है। अब देखिए नेक्स्ट जो ये ब्लाउज है ना, आप इसे किसी भी पैटर्न में बना सकती हैं। आप सिंपल एल्बो स्लीव्स का एक ब्लाउज़ बनाइए, बस इसमें यूनिकनेस क्या है इसका कॉलर, आप चाहें तो शर्ट कॉलर या स्टैंड कॉलर। इस कॉलर को आप चाहें तो बैक से अटैच भी कर सकती हैं और आप चाहें तो ना सिंपल आजकल चल रहा है ब्लाउज़ पहन लो और कॉलर को अलग से पहन लो। कॉलर अलग से बनाई जाती है जिससे कि आप जब चाहें उसे पहने या ना पहने, तो देखने में बहुत अच्छा इसका लुक आएगा। अब देखिए लास्ट जो ये ब्लाउज़ मैं आपको बता रही हूँ ये अंगरखा पैटर्न है। नीचे से ये देखिए इतना ओपन है कि आपकी साड़ी इसमें से बहुत अच्छे से वेयर हो जाएगी और आप इसे लहंगे पर पहनेंगे तो पूरा लुक इसका दिखेगा ही। मैं इसका वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ, बहुत ही इजी है और बहुत स्टाइलिश है।
तो इस तरह से ये कुछ डिज़ाइन थे जिन्हें चुनकर मैंने आपके साथ शेयर किया है। आई होप आपको ये डिज़ाइंस पसंद आए होंगे। अगर डिज़ाइंस पसंद आए तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और इसी के साथ आप मुझे फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो कीजिए और यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।